Ten Fingers चैनल में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा आठ की गणित का प्रश्नावली नौ दशमलव तीन का प्रश्न क्रमांक दो हल करेंगे। प्रश्न इस प्रकार से है, बेलन ए का व्यास सात सेंटीमीटर और ऊंचाई चौदह सेंटीमीटर है। बेलन बी का व्यास चौदह सेंटीमीटर और ऊंचाई सात सेंटीमीटर है। परिकलन किए बिना क्या आप बता सकते हैं कि इन दोनों में किसका आयतन अधिक है? दोनों बेलनों का आयतन ज्ञात करते हुए इसका सत्यापन कीजिए, जाँच कीजिए कि क्या अधिक आयतन वाले बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल भी अधिक है। देखिए यहाँ पर दोनों बेलन के डायग्राम हमें दिए गए हैं प्रश्न में। तो बेलन ए का आय व्यास यदि सात सेंटीमीटर त्रिज्या आर कितनी हो जाएगी ए की, ये हो जाएगी सात बटे दो सेंटीमीटर। इसी तरह से बेलन बी का व्यास यदि चौदह सेंटीमीटर है तो त्रिज्या आर हो जाएगी चौदह बटे दो अर्थात सात सेंटीमीटर। तो अब हम यहाँ पर जो कुछ दिया है उसको लिख लेंगे। सबसे पहले बेलन ए का व्यास ये दिया है सात सेंटीमीटर, तो त्रिज्या आर हो जाएगी सात बटे दो सेंटीमीटर। अब बेलन ए की ही बात चल रही है, ऊंचाई एच बराबर हमें दी है चौदह सेंटीमीटर। फिर हम लिखेंगे बेलन बी का व्यास, ये हमें दिया गया है चौदह सेंटीमीटर, तो इसकी त्रिज्या आर बराबर हो जाएगी चौदह बटे दो अर्थात सात सेंटीमीटर। ये बेलन बी की त्रिज्या हो गई। अब बेलन बी की ऊंचाई एच बराबर हमें दी गई है सात सेंटीमीटर। ये देखिए चित्र में भी लिखी हुई है। तो दोनों की त्रिज्या और ऊंचाई हो गई। अब हमसे बोला गया है कि परिकलन किए बिना क्या आप बता सकते हैं कि दोनों में किसका आयतन अधिक है। तो परिकलन किए बिना तो नहीं बता सकते, जब तक गणना नहीं करेंगे जब तक पता नहीं चलेगा। तो अब हम इनका गणना करते हैं। बेलन ए का आयतन ये होता है पाई आर स्क्वायर एच, पाई का मान होता है बाईस बटे सात, आर हमें ए का दिया गया है सात बटे दो सेंटीमीटर, इसका स्क्वायर इंटू एच, एच हमें दिया गया है चौदह सेंटीमीटर। तो ये हो जाएगा बाईस बटे सात गुणा सात बटे दो सेंटीमीटर गुणा सात बटे दो सेंटीमीटर गुणा चौदह सेंटीमीटर। अभी मैंने सेंटीमीटर जानबूझ के साथ में लिखा है, आप लोग देख लीजिए कि जब आयतन निकालते हैं तो इसकी जो इकाई है वो क्यूब में क्यों आती है, अर्थात तीन की घात में आती है ना। तो बस ये एक बार सेंटीमीटर, दो बार सेंटीमीटर और ये तीन बार सेंटीमीटर, इसलिए सेंटीमीटर का क्यूब हो गया। अब बाकी के जो नंबर हैं इनको हम हल कर लेंगे। तो देखिए सात से सात कट जाएगा, दो से कटेगा बाईस, ग्यारह बार, दो एकम दो, दो ग्यारह बाईस। इसी तरह से यहाँ पर हो जाएगा ग्यारह और यहाँ पे तो नीचे कुछ बचा नहीं है, गुणा सात बटे दो गुणा चौदह। तो ये दो से चौदह कट जाएगा सात बार। तो यहाँ पर बचेगा ग्यारह गुणा सात गुणा सात। तो ये हो जाएगा ग्यारह गुणा उनचास, ग्यारह नाम निन्यानवे, ग्यारह चौको चवालीस और नौ तिरपन, पाँच सौ उनतालीस सेंटीमीटर क्यूब। ये आ गया बेलन ए का आयतन। अब हम निकालेंगे बेलन बी का आयतन। अब मैं सेंटीमीटर बार बार नहीं लिखूँगी, डायरेक्ट जब नीचे आंसर लिखेंगे तब सेंटीमीटर क्यूब लिख देंगे। ये होता है पाई आर स्क्वायर एच. अब तो यहाँ पर पाई की वैल्यू हो जाएगी बाईस बटे सात, आर हमने बी का निकाला था सात सेंटीमीटर और एच हमें दिया गया है सात सेंटीमीटर। इसके हमने मान रख दिए। ये हो जाएगा हमारा बाईस बटे सात गुणा सात गुणा सात गुणा सात। ये वाला सेवन स्क्वायर है, इसको हम फिर से लिख लेते हैं। ये हो जाएगा बाईस बटे सात गुणा सात का स्क्वायर गुणा सात। तो ये हो जाएगा बाईस बटे सात गुणा सात गुणा सात गुणा सात। ये देखिए सात से सात कट जाएगा। अब ऊपर सिर्फ गुणा करना है हमें, तो ये बाईस तो वैसे ही रहेगा, सात सतैया उनचास हो जाएगा। तो यहाँ पर ये गुणनफल आ जाएगा इनका दस सौ अठहत्तर सेंटीमीटर क्यूब। ये आ जाएगा बेलन बी का आयतन। अब हमसे कहा गया है किसका आयतन अधिक है, तो यहाँ पर देखिए बेलन ए का हमारा आया है पाँच सौ उनतालीस और बेलन बी का आया है हमारा दस सौ अठहत्तर। तो बेलन बी का आयतन अधिक है। हम लिखेंगे बेलन बी का आयतन अधिक है। ये तो हो गया पहले नंबर क्वेश्चन का आंसर। अब इसी में दूसरा कहा गया है दोनों के संपूर्ण पृष्ठ भी निकालना है और फिर बताना है कि जिसका आयतन अधिक है उसका संपूर्ण पृष्ठ भी अधिक है या नहीं। तो अब हम निकालेंगे बेलन ए का संपूर्ण पृष्ठ।
इसका सूत्र होता है two pi r h plus r. संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, देखिए यहाँ पर केवल पृष्ठीय क्षेत्रफल कहा गया है हमसे, तो जहाँ पर कुछ नहीं दिया गया है, वक्र पृष्ठ निकालना है संपूर्ण पृष्ठ, तो उसका हम संपूर्ण पृष्ठ मानेंगे। तो यहाँ पर इसलिए हम संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालेंगे। तो यहाँ पर हम मान रख देंगे दो गुणा बाईस बटे सात गुणा आर हमें बेलन ए का दिया है सात बटे दो सेंटीमीटर। यहाँ पर अच्छे से लिख लेंगे, इसको मैं आपको सेंटीमीटर में लिख के दिखा रही हूँ। आर दिया है सात बटे दो सेंटीमीटर बेलन ए का, ये देखिए बेलन ए का है, त्रिज्या है सात बटे दो और ऊंचाई है इसकी चौदह। अब अंदर ऊंचाई एच है चौदह सेंटीमीटर और आर दिया है सात बटे दो सेंटीमीटर। तो यहाँ पर हमारा आ जाएगा, ये देखिए सेंटीमीटर तो रहेगा साथ में, अब ये दो से दो कट जाएँगे, सात से सात कट जाएँगे, तो यहाँ आ जाएगा बाहर बाईस सेंटीमीटर और ब्रैकेट के अंदर हमारा बचेगा, ये देखिए चौदह के नीचे हम एक मान लेंगे, तो यहाँ पर तो ये दो एलसीएम आ जाएगा, ये हो जाएगा चौदह दूनी अट्ठाईस सेंटीमीटर धन सात सेंटीमीटर। मैं आपको लिख के दिखा रही हूँ कि ये आप कैलकुलेशन भी आपको करते बनना चाहिए कि सेंटीमीटर को जोड़ना कैसे है, गुणा कैसे करना है। तो ये तो हो जाएगा बाईस सेंटीमीटर गुणा अट्ठाईस और सात पैंतीस बटे दो। अब देखिए अट्ठाईस सेंटीमीटर धन सात सेंटीमीटर हमने जोड़ा तो ये हो जाएगा पैंतीस सेंटीमीटर। ये सेंटीमीटर स्क्वायर नहीं होता, जोड़ने में केवल सेंटीमीटर ही आता है, तो ये अकेला आएगा सेंटीमीटर। अब एक सेंटीमीटर यहाँ है और एक यहाँ पर है, तो अब जो भी आंसर आएगा उसकी इकाई हो जाएगी सेंटीमीटर स्क्वायर, और ये हो जाएगा बाईस गुणा पैंतीस बटे दो, तो दो से बाईस कट जाएगा ग्यारह बार। अब ये पैंतीस गुणा ग्यारह, तो ये हो जाएगा ग्यारह पंचे पचपन, ग्यारह तीन तैंतीस, पाँच अड़तीस, तीन सौ पचासी सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आ गया बेलन ए का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब हम बेलन बी का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालेंगे।
ये होता है two pi r h plus r. अब यहाँ पर हम मान रख लेंगे तो बेलन बी का आर जो है वो है चौदह बटे दो अर्थात सात सेंटीमीटर। यहाँ पर हम मान रख ले रहे हैं दो गुणा बाईस बटे सात गुणा आर है सात सेंटीमीटर। सॉरी, अब बार बार हमें सेंटीमीटर लिखने की आवश्यकता नहीं है, मैंने आपको ऊपर एक बार समझा दिया है। तो अब हम डायरेक्ट इसकी जो इकाई है लास्ट में वही लगा देंगे सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर एच हमें दिया गया है सात सेंटीमीटर और धन आर फिर से सात सेंटीमीटर। तो ये हो जाएगा हमारा सात से सात यहाँ कट गया, बाईस दूनी चवालीस गुणा सात और सात चौदह, तो चवालीस गुणा चौदह, चौदह चौको छप्पन, चौदह चौको छप्पन और पाँच इकसठ, छः सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर। यह है बेलन बी का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो देखिए बेलन ए का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल है तीन सौ पचासी और बेलन बी का है छः सौ सोलह। तो बेलन बी का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल अधिक है और हमसे प्रश्न में क्या कहा गया है, हमसे प्रश्न में लास्ट की लाइन में कहा गया है जांच कीजिए क्या अधिक आयतन वाले बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल भी अधिक है। तो हम आंसर में लिख देंगे हाँ, अधिक आयतन वाले बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल भी अधिक है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा था, आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। कहीं कोई प्रॉब्लम हो आप मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मस्त रहिए।